Hello drama fans, welcome back to my channel. तो princess agent के सेकंड लास्ट एपिसोड में आप लोगों का स्वागत है। इसके बाद इसका एक एपिसोड और आएगा और ये ड्रामा ख़त्म हो जाएगा। लगता है आप लोगों का इंटरेस्ट इस ड्रामे से थोड़ा कम हो रहा है, लेकिन मुझे तो ये ड्रामा एंड करना ही है। इसके अलावा मैंने एक और नया ड्रामा स्टार्ट किया है, डांस ऑफ फीनिक्स। आप लोग उसे भी अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दें। यूएन जिंगैर से कहता है कि हम दोनों का एक साथ यहाँ आना कोई इत्तेफाक नहीं है। मुझे लगता है कि कोई तुम्हें मरवाना चाहता है और ये काम शायद जनरल चैंग का है। जिंगैर जो पूरी तरह से टूट चुकी होती है, वो यूएन से कहती है कि मैं सिर्फ इतना चाहती थी कि मैं एक अच्छी और पीसफुल लाइफ जीऊँ। उसके बाद मैंने यनबेई के बारे में सुना और मुझे लगा कि शायद यही वो जगह है जहाँ मैं रहना चाहती हूँ, लेकिन मेरे सपने एक बार फिर से टूट गए और अब मैं बहुत थक चुकी हूँ। तो यूएन उसे समझाते हुए कहता है कि अगर तुम थक गई हो तो तुम थोड़ा रुक सकती हो, थोड़ा ठहर सकती हो और उसके बाद वापस अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकती हो। फिर जिंगैर कहती है कि मुझे अफसोस है कि मेरी वजह से जूली ट्रूप के कई सोल्जर्स मारे गए। काश कि मैंने येन की बात मान ली होती और उनको येन भी आने ही नहीं दिया होता तो आज वो लोग जिंदा होते और एक अच्छी लाइफ गुजार रहे होते। तो यूएन कहता है येन भी उतना अच्छा भी नहीं है जितना तुमने सोचा था, वहाँ भी कई लोग सेल्फिश हैं। क्या तुम्हें अपने किए पर पछतावा है? तो जिंगैर कहती है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कई डिसीज़न लिए हैं, कुछ सही तो कुछ गलत भी रहे हैं, लेकिन मुझे अपने किसी भी किए पर कोई पछतावा नहीं है। पर मैं तुमसे जानना चाहती हूँ कि क्या तुम मुझे अपने साथ रखना नहीं चाहते? तो यूएन कहता है कि ज़बरदस्ती तुम्हें अपने आसपास रखने से ज़्यादा अच्छा है कि तुम जहाँ भी रहो खुश रहो। ये सुनकर जिंगैर पलट कर जाने लगती है और आज उसे यूएन के सच्चे प्यार का एहसास होता है और शायद उसको छोड़ने का पछतावा भी। वो अपने आंसुओं को रोकने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन शायद नहीं कर पाती। यूएन को जिंगैर के रोने का एहसास हो जाता है और वो उससे कहता है कि अगर तुम चाहो तो दिल खोलकर रो सकती हो, आंसू हमेशा हमें मजबूती देते हैं। अब जिंगैर अपने आंसुओं को और ज़्यादा नहीं रोक पाती और फूट फूट कर रोने लगती है। अगले सीन में झोंग यू जिंगैर के पास आती है और पहले तो उससे माफ़ी मांगती है कि वो जिंगैर का साथ नहीं दे पाई और उसके बाद जिंगैर को बताती है कि वो मिस्टर व्यू को छोड़ने येनबेई से बाहर जा रही है। तो जिंगैर भी उससे मिस्टर व्यू से मिलने के लिए कहती है और उसके साथ चली जाती है। अगले सीन में हम मिलेंगे एक नए कैरेक्टर मिस्टर व्यू से। ये पहले येनबेई के लिए काउंसलिंग का काम करते थे, लेकिन बाद में इनको जेल में डाल दिया गया था। ये वही हैं जो जिंगैर के बारे में सब कुछ जानते हैं और अब जिंगैर को उसकी पुरानी ज़िंदगी के बारे में सब कुछ बताने वाले हैं। मिस्टर व्यू जिंगैर से उसकी खोई हुई याददाश्त के बारे में पूछते हैं। तो जिंगैर उन्हें बताती है कि मेरे बचपन की यादें मेरे जहन में कुछ धुंधली धुंधली सी हैं। मुझे याद है कि मेरी माँ मुझे सिखाया करती थी।
और एक दिन वो मुझे अचानक ही छोड़कर चली गई। उसके बाद मैं अपनी माँ से कभी नहीं मिली। मुझे याद है कि बचपन में किस तरह मैं अकेले ही कुंगफू की प्रैक्टिस किया करती थी। मिस्टर व्यू उसे बताते हैं कि तुम्हारी माँ विंड एंड क्लाउड डिग्री की लीडर थी और इसके साथ ही अंडरवर्ल्ड के स्पाइस यानी कि आफ्टर लाइफ कैंप की भी लीडर थी। तो जिंगैर उससे पूछती है कि क्या तुम बता सकते हो कि मेरी माँ को किसने मारा? तो मिस्टर व्यू बताते हैं कि वे स्टेट के यूएन हाउ और वैसे भी तुम्हारी माँ को जिसने मारा था वो तुम्हारी माँ के बहुत क्लोज था और एक गद्दार था। तुम्हारी माँ उन लोगों के लिए खतरा बन चुकी थी और उन्होंने अपने पर्सनल फ़ायदे के लिए तुम्हारी माँ को मार दिया। इसके बाद जिंगैर पूछती है कि ये विंड एंड क्लाउड डिग्री होता क्या है? तो मिस्टर व्यू बताते हैं कि तुम्हारी माँ तुम्हें already wind and cloud decree दे चुकी है, क्योंकि बचपन में जब उसने तुम्हें कुंगफू सिखाया था तो वो अपना 80 परसेंट मार्शल आर्ट तुम्हारे अंदर ट्रांसफ़र कर चुकी थी और तुम्हें आइस कुंगफू भी सिखा चुकी है। तुम्हारे शोल्डर पर एक निशान भी होगा और इस हिसाब से अब विंड एंड क्लाउड डिग्री की नई लीडर तुम हो। तो जिंगैर कहती है कि ना तो मेरे शोल्डर पर कोई निशान है और ना ही मुझे आइस कुंगफू आता है। तो मिस्टर व्यू बताते हैं कि तुम्हें जेल में डाल दिया गया था। तुम्हारी माँ के गार्ड वाइपर ने तुम्हें वहाँ से निकाला और तुम्हें बचाने के लिए तुम्हें लेकर भाग गई, लेकिन यूएन हाउ ने तुम लोगों का पीछा किया। तुम्हारे और यूएन हाउ के बीच में फाइट हुई। तुमने यूएन हाउ को एक नदी में गिरा दिया, लेकिन साथ में तुम भी वहीं गिर गई और शायद तुम्हारी मेमोरी लॉस हो गई और उसके बाद तुम यूएन हाउस होल्ड में एक मेड बनकर आ गई थी। और अब सारी सच्चाई तुम्हारे सामने आ ही चुकी है। मैं जानता हूँ तुम्हारा, यानजुन का और यूएन का रिश्ता बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन तुम्हें उनमें से किसी एक को चुनना ही होगा। तो जिंगैर कहती है कि मैं सिर्फ यानबे की मदद करना चाहती हूँ और शांति से जीवन जीना चाहती हूँ। अगला सीन लियांग प्रिंस का होता है, जिसमें वो बहुत दुखी होती है क्योंकि वो जान चुकी है कि उसका पेन फ्रेंड कोई और नहीं बल्कि यूवेन है। पेन फ्रेंड का मतलब होता है एक ऐसा दोस्त जिससे हम मिले नहीं हैं, लेकिन जिससे हम बातें करते हैं खतों के ज़रिए। उसकी एक दोस्त उससे उसके दुख का कारण पूछती है तो लियांग प्रिंसेस रोने लगती है और उसे सब बता देती है और कहती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ, ना ही मैं उसे ज़िंदा छोड़ सकती हूँ और ना ही मैं उसे मार सकती हूँ। उधर युवान प्रिंस जियांग के लिए एक लेटर लिखता है और अपने एक आदमी से वो लेटर प्रिंस जियांग को देने के लिए कहता है, लेकिन इससे पहले कि वो लेटर प्रिंस जियांग के पास पहुंचता, उस आदमी पर हमला हो जाता है। और ये हमला करवाया गया था लियांग प्रिंसेस के थ्रू और लेटर लियांग प्रिंस के पास पहुंच जाता है। लियांग प्रिंसेस उस लेटर को रख लेती है और युवैन के लिए एक और लेटर लिखती है और उसे भेज देती है। युवैन को वो लेटर अपने पेन फ्रेंड की तरफ से मिलता है। युवैन ने भी अपने पेन फ्रेंड को कभी नहीं देखा था। वो उससे मिलने के लिए जाता है। अपने पेन फ्रेंड के रूप में लियांग प्रिंसेस को देखकर वो हैरान रह जाता है। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि जिससे वो अब तक बात करता आया है वो कोई और नहीं बल्कि लियांग प्रिंसेस है। और उसे देखते ही युवैन कहता है कि मैं उस वुडन बर्ड को डिस्ट्रॉय कर दूंगा, आज से मेरी कोई पेन फ्रेंड नहीं है। ऐसा बोलकर युवैन जाने ही लगता है कि अचानक वो लड़खड़ाकर गिर जाता है और लियांग प्रिंसेस उस पर तलवार तान कर खड़ी हो जाती है।
और फिर वो उसे बताती है कि मुझे माफ़ कर देना, लेकिन तुम्हारे यहाँ पर आने से पहले ही मैंने तुम्हें एक ऐसा ड्रग दे दिया था जिससे कि तुम कोमा में आ जाओ। लियांग प्रिंसेस उसे मारना चाहती है, लेकिन लाख कोशिश करने के बाद भी वो युवैन को नहीं मार पाती और वहाँ से वापस जाने लगती है। तभी युवैन खड़ा हो जाता है और उसे आवाज़ लगाता है और कहता है कि तुमने मुझे मारा क्यों नहीं। एक्चुअली युवैन कोमा में था ही नहीं, वो ये सब ड्रामा कर रहा था। इसके बाद लियांग प्रिंसेस उसे कहती है कि तुम मुझसे दोस्ती नहीं रखना चाहते, लेकिन फिर तुम्हारी उस स्लेव जिंगर का क्या, क्योंकि मैंने उसके बारे में पता लगाया है, वो आफ्टर लाइफ कैंप की लीडर लियू हो की बेटी है, मतलब वो तुम्हारे आइज ऑफ गॉड के लिए सबसे बड़ी दुश्मन है, लेकिन फिर भी तुम उसे इतना पसंद क्यों करते हो? तो युवैन कहता है कि कुछ बातें कभी बताई नहीं जाती और उन्हें तुम समझोगी भी नहीं। फिर युवैन वहाँ से चला जाता है और लियांग प्रिंसेस सोचती है कि काश अब हम कभी ना मिलें। इसके बाद युवैन अपने रूम में बैठकर जिंगैर के बारे में सोचने लगता है कि किस तरह वो जिंगैर को ट्रेनिंग दिया करता था और इसी दौरान किस तरह जिंगैर धीरे धीरे उसके दिल में उतर चुकी थी। और सच्चाई तो ये है कि युवैन को तो बहुत पहले ही पता चल चुका था कि जिंगैर उसके सबसे बड़े दुश्मन ल्यूहो की बेटी है, लेकिन वो जिंगैर को इस हद तक पसंद करता था कि उसने ये बात किसी को नहीं बताई। उसे वो सारे पल याद आने लगते हैं जब वो जिंगैर के बेहद करीब था। अगले सीन में प्रिंसेस शुनैर को दिखाते हैं जो कि अपने भाई प्रिंस सॉन्ग से मिलने के लिए आती है और उसे देखकर प्रिंस सॉन्ग बहुत खुश होता है। इसके साथ ही सॉन्ग उसे समझाता भी है कि मैं जानता हूँ हमारे पिताजी ने बहुत गलतियाँ की हैं, लेकिन फिर भी अगर तुमने उन्हें मारने की कोशिश की थी तो वो सही नहीं था। लेकिन शुनैर सॉन्ग को यह कहकर टाल देती है कि हम बहुत दिनों बाद मिले हैं और मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहती, लेकिन एक्चुअली शुनैर के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। शुनैर के कहने पर सॉन्ग उसके लिए खाना बनाने के लिए जाता है, लेकिन जब तक वो उसके लिए खाना बनाकर बाहर आता है शुनैर वहाँ से जा चुकी होती है। दूसरी ओर यैन के सर में दो तीन दिनों से लगातार बहुत दर्द होता है और इसीलिए उसके लिए डॉक्टर को बुलाया जाता है। यैन के लिए जो डॉक्टर आती है वो अपना फेस कवर करके आती है और उसकी पल्स को चेक करने लगती है। यैन को उस डॉक्टर की आवाज़ कुछ अजीब सी लगती है, लेकिन वो डॉक्टर उसे कहती है कि बचपन में एक हादसे की वजह से मेरी आवाज़ ख़राब हो गई थी। वो डॉक्टर जब यैन का इलाज करने के लिए अपना बॉक्स खोलती है तो उसमें एक हथियार भी होता है। यैन के कहने पर वो उसके सर की मसाज करने लगती है और यैन उससे उसके बचपन के बारे में और उसकी पुरानी ज़िंदगी के बारे में पूछने लगता है। ये डॉक्टर कोई और नहीं बल्कि प्रिंसेस शुनैर ही होती है जो यैन को मारने के इरादे से वहाँ आई थी, लेकिन जैसे ही वो यैन को मारने के लिए हथियार उठाती है उसी वक्त एक मेड वहाँ एंटर करती है जो यैन को देखकर चिल्लाने लगती है। उसी वक्त यैन अलर्ट हो जाता है और तुरंत उठकर बैठ जाता है और वो उस डॉक्टर के चेहरे पर से नकाब हटा देता है और वो ये जानकर हैरान रह जाता है कि ये प्रिंसेस शुनैर है। लेकिन यैन उससे कुछ भी गलत नहीं कहता, बल्कि वो उससे माफ़ी मांगता है क्योंकि यैन जानता था कि प्रिंसेस शुनैर को इस हालत में लाने वाला वो ही है। वो शुनैर को बाइज्जत वहाँ से भेज देता है।
और इसी के साथ मैं आज का एपिसोड ख़त्म करती हूँ। तो ये एपिसोड आपको कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Tata, bye bye.